Hey my beautiful souls, कैसे हो आप सब? अगर आपके लाइफ में आपको प्यार नहीं मिल रहा तो इसका सबसे बड़ा कारण आपका खुद से प्यार नहीं करना है। तो अगर आप खुद से प्यार नहीं करते तो Affirmation जब तक करोगे तब तक तो चीज़ें में भी ठीक रहें। हालांकि जैसे ही Affirmation करना बंद करोगे वैसे ही आपकी लाइफ में आपके जो पुराने थॉट पैटर्न्स हैं वो भी आने लगते हैं। इसीलिए Self Love की जो कंटिन्यू प्रैक्टिस आपको करनी होती है कीजिए। और अगर आप कुछ सोचते हो कि बिना खुद के खुद से प्यार किए, बिना अपनी रिस्पेक्ट किए और बिना खुद को इम्पोर्टेंट समझे आपको लाइफ टाइम दूसरों का प्यार मिलेगा, तो आप बहुत गलत समझ रहे हो। जब तक आप खुद उस वाइब्रेशन पे नहीं पहुंच जाते जहां पर आपको प्यार मिलता है, यानी कि लव की वाइब्रेशन पर, तब तक आपको प्यार नहीं मिलता। और अगर मिलता भी है तो बाद में वो कभी ना कभी लड़ाई झगड़े में बदल जाता है। इसीलिए आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है खुद से प्यार करना, अपने इनर चाइल्ड से प्यार करना और खुद को इम्पोर्टेंट समझना, महसूस करना, ना कि सिर्फ समझना बल्कि सच में फील करना। जैसे आप अपने पार्टनर के लिए प्यार महसूस करते हो, बिल्कुल वैसे ही आपको अपने लिए प्यार महसूस करना चाहिए। आप जितना इम्पोर्टेंट आप अपने पार्टनर को समझते हो, उससे कहीं ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपकी लाइफ में आपकी होनी चाहिए। जितना इम्पोर्टेंट और जितना जो जितनी जो वैल्यू है आप दूसरों को देते हो, उससे कई गुना ज़्यादा वैल्यू आपके खुद की खुद के नज़रों में होनी चाहिए। तभी जा कर के आप एक बैलेंस क्रिएट करते हो जहाँ से आपको तकलीफ़ नहीं होती, बल्कि आपकी लाइफ में चारों तरफ से ना सिर्फ एक पार्टनर बल्कि हर कोई आपसे प्यार करने लगता है, हर कोई आपको पसंद करने लगता है, क्योंकि आप खुद अपने आप को पसंद करते हो। इसीलिए मैंने आपको बता दिया जो कंडीशंस हैं, यानी कि Affirmations तो आप करोगे, Affirmations वर्क भी करने लगेंगे, दिखाने लगेंगे अपना असर। हालांकि ये परमानेंट नहीं रहता है। इसीलिए लोग क्या बोलते हैं कि मैंने मैनिफेस्ट कर लिया था, इसके बाद फिर मैं दोबारा से वहीं पे पहुंच गई, यानी कि सिचुएशन ख़राब हो गई, फिर मैंने कुछ किया, फिर ठीक हो गई चीज़ें और फिर सिचुएशन पुरानी हो गई, यानी पहले जैसी हो गई। तो ऐसा बहुत से लोगों का एक्सपीरियंस है और ये तब तक चलता रहेगा आपकी लाइफ में जब तक कि आप खुद से प्यार करना नहीं सीख लेते। आपके इस लाइफ में आने का पर्पस ही है खुद से प्यार करना सीखना, क्योंकि सोचो आपकी लाइफ में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पर्सन कौन है? आप खुद हो। क्यों? क्योंकि आप ही वो पर्सन हो जो अपने साथ लाइफ टाइम रहता है। इसीलिए मैंने आपको बता दिया कि आप ये Affirmation करोगे और इसके साथ ही याद रखना कि आपको Self Love की प्रैक्टिस करनी होगी, आपको अपने बारे में अच्छा महसूस करना होगा। अगर आप लोनली फील करते हो, निगेटिव फील करते रहते हो, या फिर रिलेशनशिप से रिलेटेड आपके माइंड में निगेटिव थॉट पैटर्न्स बैठे हुए हैं पहले से ही, तो आपको अगर आप चाहते हो कि Affirmation बहुत अच्छे से वर्क करे और आपके लिए परमानेंट रहे, यानी इसका इफेक्ट परमानेंट रहे, तो आपको ये करना होगा। कोई भी काम आप करो, हालांकि जो थॉट पैटर्न्स आपके सबकॉन्शियस में पहले से ही मौजूद हैं उनका चेंज होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैंने आपको सारी चीज़ें क्लियरली बता दी और अब मैं आपको बताने वाली हूँ उस जादुई Affirmation के बारे में जिसकी हेल्प से आपकी रिलेशनशिप तुरंत ही ठीक हो जाएगी और इसके साथ ही आपको ढेर सारा प्यार मिलेगा। और याद रखना, मैंने जो चीज़ें पहले बताई हैं उन्हें भी फॉलो करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि जो भी प्रैक्टिस आप करते हो, चाहे कोई भी Affirmation करते हो, उसका जो प्रभाव है वो परमानेंट बना रहे। ये Affirmation आप ऐसे बोलोगे, आप बोलोगे मैं खुद से बहुत प्यार करती हूँ, मैं अपनी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, इसीलिए मेरा पार्टनर मुझसे बहुत प्यार करता है, मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और मेरी रिस्पेक्ट करता है, वो अपना प्यार मुझे शो करता है। और बस इतना ही Affirmation है। आपको ये डेली सुबह में और शाम में और आप रात में सोने से पहले बोलना, आप काउंटिंग करके बोल सकते हो, लाइक आप एक बार में फिफ्टीन टू थर्टी टाइम्स बोल सकते हो, फिर दोपहर में भी बोल सकते हो, रात में सोने से पहले ज़रूर बोलें। और जब आप बोल रहे हो तो उस वक्त फील करो कि ये चीज़ बिल्कुल रियल है, ये सच है, आप कोई झूठ नहीं बोल रहे हो बल्कि सच बोल रहे हो, यही करेंट रियलिटी है। अगर आप चाहते हो कि आपकी करेंट जो रियलिटी है वो चेंज हो तो आपको अपनी प्रेजेंट रियलिटी से ऊपर उठ करके फ्यूचर के जो चीज़ें हैं उन्हें देखनी होती है, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये है कि आपको वो फील करना होगा कि कैसा लगता जब आपके, आपका जो पार्टनर है वो पहले से ही इसी तरीके से आपको प्यार करता। तो इसी फीलिंग के साथ आपको ये Affirmation डेली बोलने हैं। और जब आपने बोल दिया पंद्रह या बीस बार या जितना भी आपका मन करे, तो उसके बाद आपको क्या करना है कि अब उसी में लगे नहीं रहना, बल्कि उस Affirmation को हायर पावर के हाथों में छोड़ देना है, ये जानते हुए कि हायर पावर यानी वो पावर जो आपके अंदर मौजूद है, जिसमें शक्ति है आपके विचारों को क्रिएट करने की, आपके विचारों को फिजिकल वर्ल्ड में मैनिफेस्ट करने की, वो इसके ऊपर वर्क कर रही है और आपको आपके डिज़ायर्ड रिजल्ट मिल जाएंगे। आपको डेस्परेट होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, इधर उधर भागने दौड़ने दुखी होने लोनली फील करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हो आपके Affirmation वर्क करे तो आपका काम है कि अपने मेंटल एटमॉस्फेयर यानी आपका जो दिमाग है, आपका जो मन है, उसे बिल्कुल शांत रखना और उसे पॉजिटिव रखना, ठीक है। अगर आप ऐसा नहीं करते तो ये बिल्कुल वैसा ही है कि आपने बीज तो लगा दिए और उसे बिल्कुल भी हवा धूप और पानी नहीं देते, जिससे कि आपका बीज ग्रो नहीं करेगा, बिल्कुल वैसे ही आपके Affirmation ग्रो नहीं करेंगे। तो Affirmations के ग्रो करने के लिए, उन्हें मैनिफेस्ट होने के लिए आपके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपना mental pattern, mental thought pattern, even mental atmosphere जो है उसे पॉजिटिव रखें, तभी आपके Affirmation जल्दी वर्क करते हैं। तो आज की वीडियो में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता दी। और जो लोग अपना mental pattern, mental thought patterns positive रखना चाहते हैं, खुद को हाई वाइब्रेशन पे रखना चाहते हैं ताकि उनके विशेष मैनिफेस्ट हैं हो, तो आप हमारी what should I do now daily course routine भी ले सकते हैं, उसे फॉलो कर सकते हैं। वो इसी तरीके से क्रिएट की गई है ताकि आप जब Affirmation करें, कोई भी मेंटल वर्क करें या कुछ भी करें तो उसमें आपको सफलता मिले। उस तरीके से डिज़ाइन किया गया है उसे ताकि आपका जो वाइब्रेशन है वो हाई हो जाए, ठीक है। और इसके अलावा अगर आप अपनी लाइफ की किसी भी एरिया में किसी भी टाइप के प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो आप उस एरिया को प्रॉब्लम को लाइक सॉल्व करने के लिए उस एरिया की आप ले सकते हो मैजिकल मिरेकल मैनिफेस्टो कोर्स, और वहाँ से आपकी जो प्रॉब्लम है ज़रूर सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि वहाँ पे मेंटल वर्क एंड साथ में Affirmations, प्रेयर्स, मेडिटेशंस सारी चीज़ें दी गई हैं, वहाँ पे सब कुछ अच्छे से बताया गया है। और इसके साथ ही अगर आपकी रिलेशनशिप ख़राब है या फिर किसी तरीके से टूट गई है तो आप उसे हील करने के लिए हमारी रिलेशनशिप हीलिंग गाइड भी ले सकते हैं। और उन लोगों को मैं बता दूं कि अगर आपको Self Love से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए या फिर आप चाहते हो कि आप Self Love के ऊपर वर्क करो तो आप Playlist जो सेक्शन है उसमें जाइए और वहाँ पे आपको Self Love गाइड करके आपको पूरी की पूरी Playlist मिल जाएगी। उसे देखिए, हीलिंग सीरीज़ देखिए और इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आपकी आंखें खुल जाएंगी, आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगी किस तरीके से खुद से प्यार किया जाता है। मैंने बहुत ही अच्छे से गाइड किया है और मुझे नहीं लगता कि कोई अभी तक इतने अच्छे से इन चीज़ों को गाइड करता है। मुझे अपने ऊपर पूरा विश्वास है, जो चीज़ें मेरे लिए वर्क करती हैं मैं उन्हें आपको सिखाती हूँ और इसीलिए लोगों को सक्सेस मिलती है, इसीलिए लोगों को बहुत ज़्यादा सक्सेस मिलती है हमारी बताई हुई चीज़ों को फॉलो करने से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video and I love you all.